नमस्कार बच्चों, हम कर रहे हैं नाना साहब की पुत्री मैना देवी को भस्म कर दिया गया MCQ। ये मैंने दो पार्ट्स में बनाया है, ये सेकंड और आखिरी पार्ट है। आशा करता हूँ ये आपको वीडियोस पसंद आ रहे होंगे और आप इनको लाइक ज़रूर करेंगे और दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करेंगे। शुरू करते हैं आखिरी और सेकंड पार्ट। प्रसाद के ढेर पर बैठ के कौन रो रही थी? मैना, सीता, गीता या मेरी? सही जवाब है मैना। अंग्रेजों ने नाना साहब के किले को किससे उड़ाने का निर्णय लिया था? तोपों से, टैंकों से, मिसाइलों से या बंदूकों से? इसका सही जवाब है तोपों से उड़ाने का निर्णय लिया गया था। अंग्रेज सिपाही महल के अंदर कैसे घुसे? दीवार तोड़कर, चोरी से छिप छिप कर, दीवार फांद कर या फाटक तोड़कर? इसका सही जवाब है फाटक को तोड़कर वो लोग अंदर घुसे थे। कहां पर भीषण हत्याकांड होने के बाद अंग्रेजी सेना बिठूर पहुंची थी? होशियारपुर, झांसी, जबलपुर या कानपुर? सही जवाब है कानपुर में भीषण हत्याकांड हुआ था। उस समाचार पत्र का क्या नाम था या क्या नाम था जिसमें मैना के जलने का समाचार छपा गया था? अखबार हिंद, लोकवानी, महाराष्ट्र पत्र या बाखर? ये आपको याद रखना पड़ेगा बच्चों। इसका सही जवाब है बाखर। मैना देवी किसकी पुत्री थी? राम बहादुर की, जनरल हे की, तात्या टोपे की या नाना साहेब की? ये तो बड़ा इजी आप लोगों के लिए, वो नाना साहेब की पुत्री थी। जनरल हे की पुत्री का क्या नाम था? मरिया, ग्रेसी, सोनिया या मेरी? सही जवाब है जनरल हे की पुत्री का नाम था मेरी। नाना साहब का पूरा नाम क्या था? सुमित्रा नंदन पंत नाना साहेब, धुंधु पंत नाना साहेब, शिवाजीराव नाना साहेब या पुंदू पंत नाना पाटेकर? सही जवाब है धुंधु पंत नाना साहेब। जिस सरकार का नौकर हूं उसकी आज्ञा नहीं टालता, यह शब्द किसने कहा था? सेनापति है ने, लॉर्ड कैनिंग ने, नाना साहेब ने या इनमें से किसी ने नहीं? सही जवाब है सेनापति हे ने ये शब्द कहे थे।
जड़ शब्द का अर्थ क्या होता है? जीवित, सजीव, मरा हुआ या निर्जीव? बच्चों, जड़ शब्द का अर्थ होता है निर्जीव, जिसमें कोई जीव ना हो। आपके विरुद्ध जिन्होंने शस्त्र उठाए थे वे दोषी हैं। यह कथन किसका है? रानी का, लेखिका का, मेरी का या बालिका का? और इसका सही जवाब है ये कथन बालिका का था। मैना की अंतिम इच्छा क्या थी? वह वहां से भाग के जाना चाहती थी, वह महल की राख पर जी भरकर रोना चाहती थी, या वह अपने पिता की चिता पर रोना चाहती थी, या वह महल को जी भरकर देखना चाहती थी। इसका सही जवाब है मैना की अंतिम इच्छा थी कि वह महल की राख पर जी भरकर रोना चाहती थी। मेरी तथा मैना में किस प्रकार का संबंध था? सामान्य, दोस्ती का, दुश्मनी का या कुछ भी नहीं था? तो बच्चों, मेरी तथा मैना में जो संबंध था वो एक दोस्ती का संबंध था। टाइम्स पत्र ने 6 सितंबर को लिखा था, बड़े दुख का विषय है कि भारत सरकार आज तक उस दुर्दांत नाना साहब को नहीं पकड़ सकी। इस वाक्य में भारत सरकार का क्या आशय है? भारत सरकार से आशय है केंद्रीय मंत्रिमंडल, भारत सरकार से आशय है अंग्रेजी हुकूमत से है जो उस समय भारत में शासन करती थी, या भारत सरकार से आशय है भारत के राष्ट्रपति, या या सरदार आशय है भारत के प्रधानमंत्री से है। इसका सही जवाब है भारत सरकार से आशय है अंग्रेजी हुकूमत जो उस समय भारत में शासन करती थी। किस गवर्नर जनरल को तार देने का सुझाव दिया गया था? डलहौजी को, लॉर्ड कैनिंग को, कर्जन को या हेस्टिंग्स को? सही जवाब है लॉर्ड कैनिंग को। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कौन असफल हुआ? टीपू सुल्तान, नाना साहेब, शिवाजी या टोपे? सही जवाब है नाना साहेब असफल हुए थे। मैना जड़ पदार्थ मकान को क्यों बचाना चाहती थी? महल उनके पिता के स्मृति चिन्ह के रूप में सुरक्षित रहे इसलिए वह उस मकान में निवास करना चाहती थी, वह उस महल के स्थान पर और महल बनवाना चाहती थी, या वह मकान ही उनकी एकमात्र संपत्ति थी। यह हम पहले कर चुके हैं, इंपॉर्टेंट MCQ है, अलग टाइप के ऑप्शंस आए हैं, तो आप ये जरूर याद रखना। मैना जड़ पदार्थ मकान को इसलिए बचाना चाहती थी क्योंकि वो महल उनके पिता के स्मृति की चिन्ह के रूप में सुरक्षित रहे, मेमोरियल टाइप। और बच्चों, ये लास्ट MCQ है इस Part 2 का और इस पार्ट का। आशा करता हूं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आ रहे होंगे। अगर आ रहे हैं तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा।
सैनिक दल ने कहाँ तोपें लगाई थी? बिठूर, झांसी में, कानपुर या ग्वालियर में? सही जवाब है।